StockInNews की लिस्ट में और कौन कौन से सेक्टर्स और शेयर हैं जिन पर आपको रखनी है नजर, एंड ऑफ कोर्स नतीजों के दम पर कहां दिखेगा एक्शन। अरमान हमारे साथ पूरी डिटेल लेकर जुड़ चुके हैं। अरमान, पहले तो जो नंबर्स कल निकल कर आए हैं उनकी डिटेल दीजिए and happy Diwali to you.
जी, आपको भी और हमारे सभी दर्शकों को भी दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। सबसे पहले एक्सिस बैंक, जहां पर जो हमारा अनुमान है उससे बेहतर नतीजे आए हैं। एनआईआई लगभग इकतीस परसेंट बढ़ी है, जीएनपीए थोड़े से बढ़कर आए हैं, टू पॉइंट फाइव परसेंट से बढ़कर टू पॉइंट एट परसेंट पर आए हैं। बजाज फाइनेंस थोड़े से हमारे अनुमान से बेहतर नतीजे हैं, एनआईआई यहां पर भी लगभग उनतीस परसेंट बढ़ी है। वहीं अगर जीएनपीए देखेंगे, जीएनपीए में भी थोड़ी बढ़ोतरी देखी गई है, वन पॉइंट वन सेवन परसेंट से बढ़कर वन पॉइंट थ्री परसेंट पर आए हैं। आईटीसी सभी पैमानों पर बढ़िया नतीजे आते हुए दिखे हैं। आय में लगभग सत्ताईस परसेंट का उछाल है, मार्जिन्स भी उनके बढ़कर आए हैं, थोड़े थर्टी सिक्स पॉइंट फोर परसेंट पर आए हैं जो पहले थर्टी सिक्स पॉइंट टू परसेंट पर थे, और उसी के साथ साथ मुनाफे में भी सात परसेंट का आपको उछाल देखा गया है। टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स की बात करें तो जो लार्जली जो हमारा एस्टिमेट था उसके मुताबिक ही नतीजे आए हैं। आय ग्यारह परसेंट बढ़ी है, मार्जिन्स जो हैं वो थर्टीन पॉइंट सिक्स परसेंट से घटकर थर्टीन परसेंट पर आए हैं, पर अनुमान उतने का ही था और मुनाफे में भी बाईस परसेंट का उछाल है। कोफोर्ज की बात करें, अनुमान के मुताबिक नतीजे हैं, आय सेवन पॉइंट वन परसेंट बढ़ी है और डॉलर आय अगर आप देखेंगे वहां पर भी लगभग तीन परसेंट का उछाल है और मुनाफे में चौंतीस परसेंट का उछाल है। डिक्सन टेक्नोलॉजी, वहां पर अगर जो हमारा अनुमान था उससे बेहतर नतीजे आए हैं, आय में लगभग अड़तीस परसेंट की बढ़ोतरी है, मार्जिन्स तो लगभग सब उन्होंने मेंटेन करे हैं चार परसेंट पर। आईएक्स नतीजे कमजोर हैं, आय लगभग चौदह परसेंट गिर कर आई है, मार्जिन्स में भी कटौती देखी है थोड़ी छियासी पॉइंट वन परसेंट से घटकर तिरासी परसेंट पर आए हैं। और अंत में L and T finance holding, यहां पर अगर आप नतीजे देखेंगे तो हमारे अनुमान से बेहतर नतीजे हैं, एनआईआई लगभग तीस पर, तेरह परसेंट बढ़कर आई है और अगर मुनाफे की बात करेंगे मुनाफा लगभग बयासी परसेंट बढ़कर आता हुआ दिखा है।
ओके, चलिए, तो अरमान ने आपको ये तो बता दिया कि कौन सी कंपनियों ने नतीजे पेश किए थे, कैसे रहे हैं, लेकिन अरमान ये बताइए कि खबरों के दम पर कहां एक्शन रहेगा। एक तो बिग ब्रेकिंग अम्बरीश दे चुके हैं शुगर कंपनीज, वहां पर आपको रखनी है नजर, और क्या है?
उसी के साथ साथ निफ्टी में और एफएनओ में कई कंपनियों के नतीजे हैं, जिसमें निफ्टी में Bajaj Finserv, HDFC life, Hindustan Unilever, JSW, SBI life ऐसे कंपनियां हैं जिनके नतीजे हैं। एफएनओ में भी आपको Ambuja cement, Torrent pharma, United Spirits, DLF जैसी कंपनियां हैं जिनके नतीजे आते हुए दिखेंगे। खबरों पर आ जाते हैं। Asian Paints पर ध्यान रखिएगा क्योंकि व्हाइट सीमेंट की मैन्युफैक्चरिंग और व्हाइट सीमेंट के क्लिंकर के एक्सपोर्ट के लिए उन्होंने करार किया है और यूएई, यूएई से एक कंपनी है उनके लिए यूएई में उन्होंने करार किया है। जेवी के तहत वो लगभग पाँच सौ पचास करोड़ का निवेश करेंगे। उसी के साथ साथ एपेक्स पावर के साथ उन्होंने शेयर परचेज एग्रीमेंट भी किया है और उसी के साथ साथ ये पांच साल में हरिंद में मेजोरिटी हिस्सेदारी खरीदेगी। और अगर आप आदित्य बिरला फाइनेंस देखेंगे, अगर वहां पर आदित्य बिरला फैशन पर देखेंगे तो आदित्य बिरला फैशन ने तीन ब्रांड्स का वो है अधिग्रहण कर सकती है। उसी के साथ साथ वो बातचीत फाइनल स्टेजेस पर चल रही है। महिंद्रा, महिंद्रा एंड महिंद्रा यहां पर अपडेट आता हुआ दिखा है। सितंबर में कुल प्रोडक्शन इनका एक सौ परसेंट बढ़कर आया है और अगर सेल्स की बात करें तो वो 142 परसेंट बढ़कर आई है। कोल्टे पाटिल में भी Q2 का अपडेट है, जिसमें जो वॉल्यूम्स हैं वहां पर आपको 17 परसेंट की कटौती है और अगर आप रियलाइजेशंस देखेंगे वहां पर 4 परसेंट की बढ़ोतरी आई है। और अंत में PNB Housing Finance और कैनफिन होम फाइनेंस जो गिरीश कौसगी एमडी और सीईओ नियुक्त किए गए हैं, वो पहले एमडी और सीईओ वहां पर थे कैनफिन होम्स में, जहां से उन्होंने इस्तीफा दिया था।
जी। ओके अरमान, शुक्रिया वो पूरी डिटेल्स दर्शकों के सामने रखने के लिए। आइए अब जान लेते हैं आज की।